और एक सौ बानवे अलग अलग प्रकार के कार्यक्रमों में सहभागिता रही। मैं झारखंड में अभी छह दिन था, तो जो संथाल का क्षेत्र है, दुमका, राजमहल, गोड्डा, इन तीन लोकसभाओं में मैं छह दिन जो प्रयास हो सकते हैं, क्योंकि मैं पहले जब भारतीय जनता पार्टी में आया था तो सबसे पहले मेरा केंद्र दुमका में ही था उस समय। तो मैं लोकसभा और विधानसभा दोनों चुनाव मैंने वहां उस समय वहां पर मुझे काम करने का अवसर मिला था। तो अभी फिर मैं वहां होकर के आया हूं। और एक दिन मैं और माननीय मोहन जी के साथ मैं हमीरपुर लोकसभा के अंदर भी, क्योंकि मेरी लोकसभा से लगा हुआ है, इसलिए वहां भी एक दिन हमारा दौरा हुआ था। इस पूरे चुनाव अभियान में हमने मेहनत की, सबने मिलकर के मेहनत की, टीम स्पिरिट के साथ मध्य प्रदेश की भारतीय जनता पार्टी ने जो भूमिका निभाई, उसमें आप सभी पत्रकार मित्रों का भी किसी न किसी रूप में आपका बड़ा योगदान है। आपने हमें हर प्रकार से सहयोग, जो अपेक्षा थी उसके अनुसार भी और अपेक्षा से ज्यादा बढ़कर के भी किया। और इसलिए जैसे हम प्रयास कर रहे थे तो आपने भी मध्य प्रदेश के इस चुनाव में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। इसलिए मैं सभी पत्रकार मित्रों का बहुत हृदय से भारतीय जनता पार्टी की ओर से आपका धन्यवाद भी करता हूं, आपका हम आभार व्यक्त करते हैं। और प्रदेश के सभी मतदाता भाई और बहनों का भी आज बहुत बहुत आभार, बहुत बहुत धन्यवाद।
एक एक मिनट, एक मिनट।
एक एक एक
सबसे पहले तो जिसका नाम, एक मिनट रुकिए। सबसे पहले तो आ, कुछ ये जो प्रश्नोत्तर का जो एक सेशन है वो हम प्रारंभ करते हैं, उसके उपरांत हम सब भोजन के लिए आमंत्रित हैं। विपिन श्रीवास्तव जी से आग्रह सबसे पहला प्रश्न करें। बैठो ना।
मैं तो इतना ही जानता हूं, डिबेट उससे की जाती जो डिबेट लायक हो। ये अपने अंतरमन में झांक के देख ले, जिनने पहले सुप्रीम कोर्ट में माफी मांगी आरोप लगा के, ये तो सबके सामने गवाह है राफेल का विमान और जो बात बोली गई थी, तो जिसकी भाषा, जिसके विचार, जिसका ही आधार नहीं हो, उससे क्या डिबेट करें। और जिनने आप, मैंने अपनी सीट के सामने बताया था कि आप मनोबल के लिए चुनाव हारना अलग बात थी। दो हज़ार चार में आप जीते अमेठी, दो हज़ार नौ में जीते, दो हज़ार चौदह में जीते, आपके पिताजी वहां से जीते, आपकी दादी वहां से जीती, आपके नाना वहां से जीते, आपके पापा वहां से जीते, आपकी पांचवी पीढ़ी थी। उसके बाद एक सीट ऐसी हार डर के मारे गए कि आप अपनी बहन को लेके आए केरल से कि हम दो ही लड़ेंगे। आते आते बहन भी कह रही मैं मेरे भाई की चिंता करूंगा, तो अपनी सीट की जो चिंता नहीं कर पाए वो मोदी जी का मुकाबला क्या करेगा।
मैंने मौन का ख्याल तो मौन तो हमारे यहाँ ये परमात्मा की दया है कि हम अपने अपने तरीके से आत्म अवलोकन करते हैं, इस पे क्या बोलना किसी को। और ये अगर मैं यही तो मूल झंझट होती कि हमारे हिंदू धर्म की पद्धतियों पर कांग्रेस हमेशा क्यों प्रश्न खड़ा करती है, क्यों लज्जित करती है। वो ध्यान, धारणा, समाधि, यम, नियम, हमारे अष्टांग योग के अष्टा अलग अलग इसके स्टेप हैं। तो आपको नहीं आता ध्यान तो आप मत करो, हमारा ध्यान तो मत भंग करो।
नितेंद्र जी, नितिन
अभी अभी चुनाव में तो अभी अरे मैं अभी यहाँ के बात करूंगा, बात उसमें कल कर लेंगे कर लेंगे अभी इस पे विषय कर लेंगे विषय पर।
आइए। नितिन जी विषय पे, नितिन जी, नितिन जी अभी आते, एक मिनट एक मिनट रुकिए ना। सुधीर जी प्रश्न पूछिए। एक तो मेरा आग्रह है कि बहुत समय है, हम लोग क्रम के अनुसार करें। सुधीर जी प्रश्न पूछिए।
इन, इनका इनका प्रश्न इनका प्रश्न अच्छा आया।
आपका भाई साहब इसके बाद लेंगे, पहले सुधीर जी।
अच्छा,
हाँ एक मिनट रुकिए ना, रुकिए। हम्म बैठो ना, ले रहे।
भविष्य कौन जानता है, आप बताओ।
चलिए
नहीं, आपने दो प्रश्न इकट्ठे कर दिए। अब मैं तो आपका स्वागत कर रहा था अहिल्या जयंती के लिए, अगर आप बोलते तो। आज तीन सौवीं जयंती है अहिल्या माता की। मैं यहाँ पुष्पांजलि कर रहा हूँ, उसके पहले पार्टी कार्यालय में माननीय अध्यक्ष जी के साथ मैंने तो मेरा हमारा तो सुन लो, आपने प्रश्न कर लिया तो।
प्रश्न पूछ के उत्तर के।
फिर तीसरी बात, हमने माननीय इंदौर में जाकर के एक बड़ा कार्यक्रम उसमें सम्मिलित होने वाला हूँ।
हाँ।
तो भोपाल में BJP की प्रेस कॉन्फ्रेंस, CM mohan yadav का कांग्रेस पर वार देखने को मिला। कांग्रेस का मनोबल टूट गया है, मुख्यमंत्री ने कहा। कांग्रेस के लिए मुख्यमंत्री आगे कहते नजर आए कि दमदारी से चुनाव तो वो लड़ते हैं जिनमें दम होता है। कांग्रेस का मनोबल टूट चुका है, कांग्रेस पतन की ओर बढ़ती नजर आ रही है। तो मुख्यमंत्री mohan yadav कई मुद्दों पर बोलते नजर आए। अब की बार चार सौ पार को लेकर भी उन्होंने अपनी बात रखी और कहा कि इस बार चार सौ के पार सीटें BJP जीत रही है।